पर्यटकों के लिए तीन माहबाद खोला गया बांधवर्ट टाइगर रिजर्व का कोर जोन पार्क के डिफ्टी डारेक्टर लवित भार्ती ने भगवान भोले नात की पूजा अर्चना करने के बाद पर्यटक वाहनों को हरी जंडी दिखा कर कराया प्रवेश पर्यटकों में दिखा अपार उत्साह आप देख रहे हैं बॉलट रिपोर्टर खबर मध्य प्रदेश के उमरिया जिले से है वनिप्राणियों और अपनी प्राकृतिक सुन्दर्ता और जैव विविधता के लिए मशहूर बंधवगर टाइगर रिजर्व का कोर जून आज तीन महीने के बाद पर्यटकों के लिए खोल दिया गया पार्क के जिप्टी डाइरेक्टर लवित भारती ने भगवान भोले नाथ की पूजा अर्चना करने के बाद पर्यटक वाहनों को हरी जंडी दिखा कर पार्क में प्रवेश कराया बांदवगर अज से परेटन वर्ष शुरू हुआ है और इस परेटन वर्ष की शुरुआत में ही हाउस फुल से शुरुआत हुई है आज पूरे लगभग दोनों दिन वीकेंड के फूल है फूल सफारी जो हमारी रेट्रेड वीकल हैं सारे जा रहे हैं तैयारियों में हम लोगों ने अभी इस वर्ष सारे टूरिस्ट के तैयारी के लिए जो गाइड से उनका अच्छा प्रसिक्षन कराया है और ड्राइवर्स को भी प्रसिक्षन किया है जिससे कि लोगों का अनुखाव अच्छा हूँ और बांदवगड में आये तो वो पहले स और बहतर अनुखाव के साथ यहां से वापिस जाएं बांदवगड में प्राकृतिक सुन्दर्ता और दुरलव वन्यजीवों का दीदार करने के लिए आने वाले परटकों में खासा उत्साहत देखा गया तो अँट करये पाहे हुआ प्था पहली बार नहीं है मैं आता रहता हूं यहां पर काफिश हाक है मुझे बाई लाइफ आज पहलाए है तोने लाइख को जो पेल्ग कुल रहे हैं क me subscribe को कि कि पहले दिन पार्ख खुलने का बहुत इंजार था बैस अब आज जारे हैं सफारी पर इसके पहले आज चुके यह काफी साइटिंग भी और गर्मी काफी साइटिंग कि वुई थी इसके पहले बांधोगर के लावा भी आप ने किसे पार्क विजिट किया कान नैशनल पार् करते हैं तो बांधवगर का पार्क तो अच्छा है हुआ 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 है कि विशाल हम मुंबई से आये मुंबई पुने और दुबई से भी आये कुछ लोग तो अच्छा लग रहा है हम बेसबर से इंतदार कर रहे दे पहले एक्टोबर का यह दूसरी पुरी बार हमारे पहले ही दिन सफारी के तो बहुत एक्साइडेड है आगे जाके अच्छी सफारी होगी हम बहुत बार हमारा यह 11 साल है लगादर हम आते जाए रहे है बहुत अच्छा सैटिंग होता है हमेशा हर साल बुलेट रिपोर्टर के लिए प्यूरो रिपोर्ट उमरिया नए वीडियो सेवं ताजी खबरें मिलती रहें इसके लिए हमारे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले